Hello friends, welcome to Tutelage Academy. NHPC limited में HR के लिए वैकेंसी आई है, इंजीनियरिंग की आई है, Finance की आई है एंड लॉ की आई है। तो फ्रेंड्स, जो HR की वैकेंसी है वो नेट के बेस पे है, इंजीनियरिंग की वैकेंसी गेट पे है, Finance के लिए सीए सीएमए स्कोर चाहिए और लॉ के लिए क्लैट अपीयर्ड चाहिए। तो इसलिए मैं बताना चाहती हूँ कि जो भी PSU HR का पीएसयू में जाना चाहता है HR पोस्ट पे, तो उसे नेट का एग्जाम देना बहुत ज़रूरी है। साल में दो बार नेट एग्जाम होता है और दोनों ही सेशन में आपको अपीयर होना ज़रूरी है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो जो HR की वैकेंसी है वो नेट जून के बेसिस पे आ जाए या दिसंबर के बेसिस पे आ जाए, कोई बता नहीं सकते, इसलिए दोनों ही सेशन में अपीयर हुई है। तो जैसे कि यहाँ पे NHPC लिमिटेड ने Trainee Engineer, civil, electrical, mechanical इनके लिए निकाला है, तो इसके लिए प्रॉपर कंसर्न डिसिप्लिन में गेट का स्कोर इन्होंने मांगा है। उसी तरह से HR की जो वैकेंसी आई है, देखिए टोटल 14 वैकेंसीज है। पहले की तरह मैं फिर से बोलूंगी कि वैकेंसी कम नहीं है, 14 मतलब बहुत ज़्यादा पोस्ट होता है। तो जो HR की वैकेंसी आई है वो UGC NET जो दिसंबर 2021 और जून 2022 का जो मर्ज साइकिल का एग्जाम हुआ था उसके स्कोर पे बेस्ड है। तो जिन्होंने भी UGC NET दिसंबर 2021 एंड जून 22 मर्ज साइकिल दिया था उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो अगर आपका स्कोर आपने क्वालिफाई किया है नेट एग्जाम और आप इसके क्राइटेरिया में अगर आप आ रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ट्रेनी HR के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, क्वालिफिकेशन इन्होंने वही 2 इयर्स का पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री मांगा है with specialisation in HR, HRM, personnel and labour relation, personnel management, ठीक है, आईआर और इन सब में। वैसे ही जैसे हर पीएसयू के लिए रहता है क्राइटेरिया, वही क्राइटेरिया है। और full time regular 2 years master in social work with specialisation in personnel management and industrial relation, और full time 2 years of master of human resource and organisational MHROD, और 2 years MBA with specialisation in human resource as major subject from recognised Indian university. और जो मिनिमम क्राइटेरिया है मार्क्स का, परसेंटेज का, वो है 60% मार्क्स। तो ये तो आपका फुलफिल होना चाहिए, इतना तो क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए, प्लस आपका नेट जो है वो क्वालिफाई होना चाहिए दिसंबर 2021 एंड जून 22 का जो उन्होंने एग्जाम लिया था, राइट। उसी तरह से जो लॉ के लिए निकला है ट्रेनी ऑफिसर लॉ के लिए, तो वो उन्होंने क्लैट का एग्जाम बोला है। क्लैट 2022 एग्जामिनेशन जो है इसके लिए एप्लीकेबल है। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको जो ये फॉर्म है वो फिफ्थ जनवरी 23 से स्टार्ट होगा। फिफ्थ जनवरी से आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। अभी फिलहाल इन्होंने बस नोटिस निकाला है फॉर इंटीमेशन। जो मैक्सिमम एज है वो 30 इयर्स है और गवर्नमेंट रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलेगा एज पे। तो हर एक पोस्ट में 30 years is the maximum age.
Trainee officer HR के लिए कौन सा पेपर कोड है 55 जो है उसमें अपीयर होना चाहिए, ठीक है। जो आपका UGC NET एग्जाम जो आपने दिया है वो पेपर कोड 55 होना चाहिए। जो स्केल इन्होंने बता रखा है पोस्ट का वो है 50,000 टू 1,60,000, इस पे आपको रिक्रूट करेंगे। स्टार्टिंग में आपका जो पे स्केल रहेगा वो 50,000 टू 1,60,000 रहेगा during 1 year training period. और on successful completion of training candidates will be absorbed as engineer और officer in the same scale, right. तो अप्लाई करने के लिए N H P C India dot com पे जाना है, वहाँ पे करियर टैब में आपको जाना है और वहाँ पे लिंक दिया रहेगा अप्लाई करने का, उसे क्लिक करना है और जैसे जैसे फॉर्म आगे बढ़ेगा वैसे आपको फिल करना है। तो date of opening of online portal क्या है, फिफ्थ जनवरी को ओपन होगा सुबह 10 बजे और लास्ट डेट जो है इसका ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी है टिल 11:55 पी एम। तो स्टार्टिंग में ही फॉर्म फिल कर देना है, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स है, लास्ट डेट का वेट नहीं करना। और जैसे ही इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन आता है और फॉर्म ओपन होता है तो आपको फॉर्म कैसे फिल करना है वो भी आपको हमारे तरफ से बताया जाएगा। तो फ्रेंड्स, इससे आपने क्या सीखा है कि अभी कोई भी पीएसयू जो है खुद का एग्जाम तो बहुत कम ही पीएसयू ले रही है, UGC NET का जो स्कोर है उसको ही वो मान रही है और उसके अकॉर्डिंग ही वो अपने वैकेंसीज फुलफिल कर रही है। अगर आपने नेट क्वालिफाई किया है तो as per their cut off, as on the basis of their vacant seats वो लोग आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएँगे और उसमें से स्क्रीन लिस्ट करेंगे। तो इसलिए नेट एग्जाम देना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि Tutelage Academy एप्लीकेशन पे नेट का पूरा पेपर कोड 55 का फुल कोर्स अवेलेबल है, paper 1, paper 2 and with mock test as per the same pattern of UGC NET exam. तो फॉर्म फिल करिए जहाँ पे भी आप एलिजिबल है, जो भी पीएसयू की वैकेंसीज आती है, और नेट का एग्जाम देने के लिए कोर्स ज्वाइन करिए और अपना प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। Thank you for watching this video.